राम राम प्यारे बच्चों, AY classes में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका अपना Ashish Bhaiya. अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सवाल देखने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलो आप देखते हैं कि आज सवाल क्या लगेंगे। भाई ल०स० म०स० का अगला पार्ट है, ठीक है। पहले वाले हम लोगों ने साधारण ल०स० म०स० सीखा, उसके बाद हम लोगों ने भिन्न के रूप वाला ल०स० म०स० सीखा, उसके बाद दशमलव वाला ल०स० म०स०। आज हम लोग सीखें चर संख्याओं के साथ जो ल०स० म०स० होता है वो सीखेंगे, यानी एक्स और वाई, यानी ए और बी और जो भी होते हैं। चर संख्याएं कौन सी होती हैं, जो है ए बी सी डी का घर वही है चर, यानी ए से लेके जेड तक जो भी अक्षर होते हैं वो सारे चर कहलाते हैं। तो आज हम लोग चर वाली यानी संख्याओं के ल०स० और म०स० सीखेंगे, यानी एक्स वाई वाली संख्याओं के ल०स० म०स० सीखेंगे। तो देखो, इन ल०स० म०स० सीखने से पहले इनके जो फार्मूले होते हैं पहले मैं आपको क्लियर करा दूं कि वो फार्मूले क्या होते हैं। देखो सिंपल से होते हैं, वही वाले जैसे आपने देखा होगा A square minus B square, ये फार्मूला बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला है। ये ऐसा, अ, सेवन से लेके और जब तक आप परीक्षा देंगे, जब तक कोई सी भी आप परीक्षा देंगे, ये उसमें यूज होगा। बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला है। चाहे आप, आप कंपटीशन का एग्जाम दें, चाहे टेंथ क्लास की दें, फर्स्ट ईयर इंटर मैथ जो भी पढ़े आप, एट्थ क्लास सेवेंथ क्लास जो भी मैथ पढ़े, ये फार्मूला हर एग्जाम के लिए ज़रूरी होता है। तो इसका वही फार्मूला होता है, एक बार प्लस और एक बार माइनस। तो ए प्लस बी और ए माइनस बी, क्या होता है, ए प्लस बी और ए माइनस बी। तो इसको हम कैसे याद रखते हैं, एक बार जोड़ दो एक बार तोड़ दो, ठीक है। एक बार जोड़ दो और एक बार तोड़ दो, यानी एक बार प्लस कर दो एक बार माइनस कर दो। तो इसका फार्मूला क्या होता है, A square minus B square बराबर क्या होता है, ए प्लस बी और ए माइनस बी, ठीक है। और दूसरा फार्मूला क्या लगेगा, देखो एक फार्मूला होता है A cube plus B cube, A cube plus B cube, ये आपने फार्मूला पढ़ा होगा। एक होता है प्लस बी का होल क्यूब, ये दोनों अंतर होता है। ये है A cube plus B cube, यानी ए पे अलग क्यू है, बी पे अलग क्यू, और ये अलग होता है, ये आपको याद भी होगा, ठीक है। और ये भी अगर आपने सही से पढ़ा होगा, अगर आपने सही से मैथ को पढ़ा होगा तो आपको ये भी याद होगा, ठीक है। तो क्या करना है, याद रखो, अगर किसी भी संख्या इस, इस रूप में है A cube plus B cube, तो क्या करो, सबसे पहले इन दोनों को एक ब्रैकेट में लिख दो, यानी ए और बी को। तो ए प्लस बी लिख दिया, ए प्लस बी। अब अगले ब्रैकेट में क्या करना, अगर यहाँ पहली संख्या के स्क्वायर, यानी पहली संख्या इसमें क्या ए, तो ए का स्क्वायर, फिर दूसरी संख्या इसमें क्या बी, तो बी का स्क्वायर, ठीक है। अगर यहाँ पर क्या है प्लस, तो यहाँ पर क्या लगाओ, माइनस लगा दो, ठीक है। फिर इन दोनों का कर दो गुणा, इन दोनों का गुणा। बस आपको इतना याद रखना है। क्या याद रखना है कि A cube plus B cube है तो सबसे पहले उन दोनों को एक ब्रैकेट में लिख दो, तो ए और बी एक ब्रैकेट में हो गया, तो ए प्लस बी। फिर अगले में क्या करना, ए का स्क्वायर, फिर बी का स्क्वायर, फिर अगर यहाँ प्लस है तो क्या हो जाएगा माइनस, और इन दोनों का आपस में गुणा, यानी ए बी। क्लियर है। अगर यही माइनस वाला होता क्या होता, माइनस वाला, तो ये होगा A cube minus B cube. ये फार्मूले इंपॉर्टेंट है और इसमें यूज होंगे, ठीक है, इसीलिए हम आपको करवा रहे हैं कि इन सवालों में क्या होंगे, यूज होंगे, इसलिए आपको लिखा रहे हैं। तो ये क्या हो जाएगा, सबसे पहले क्या करना, इन दोनों को एक ब्रैकेट में, साइन जो भी हो, माइनस हो तो माइनस आएगा, प्लस हो तो प्लस आएगा, तो ये हो जाएगा ए माइनस बी, ठीक है, क्या हो गया ए माइनस बी। अब क्या करना, पहली संख्या यानी ए का स्क्वायर, फिर दूसरी संख्या यानी बी का स्क्वायर, और अगर यहाँ पे माइनस है तो क्या आएगा, प्लस आएगा, और ए बी, ठीक है, ए का गुणा बी से करेंगे तो ए बी आएगा। अब आप सोच रहे हैं कि भैया यहाँ पर प्लस क्यों लगाया, कि देखो याद रखना, किसी भी संख्या, कोई भी माइनस की संख्या हो, अगर उसका स्क्वायर करेंगे तो हमेशा प्लस की ही आएगा। जैसे माइनस चार का स्क्वायर कर लो, माइनस चार, माइनस दस का स्क्वायर कर लो, किसी का भी स्क्वायर कर लो, कितनी भी बड़ी संख्या हो, तो देखो जब माइनस चार का स्क्वायर करेंगे तो स्क्वायर का मतलब होता है दो बार गुणा, तो क्या लिखोगे, माइनस चार गुणा माइनस चार, ऐसे इसको लिखोगे माइनस दस गुणा माइनस दस, तो माइनस माइनस क्या हो जाता, प्लस हो जाएगा, प्लस सौ हो गया, ये प्लस का सोलह हो गया। तो आप दिमाग में अपने डाल लो, किधर भी साइड बनाओ और साइड में थोड़ा डाल लो, हमेशा याद रखना कि अगर माइनस की संख्या के स्क्वायर करेंगे तो हमेशा प्लस आएगा, ठीक है, स्क्वायर चाहे प्लस का करो चाहे माइनस का करो हमेशा प्लस आएगा, ठीक है। लेकिन क्यूब में क्या होता है, अगर माइनस की संख्या है तो हमेशा क्यूब माइनस का आएगा और प्लस की संख्या तो हमेशा प्लस का आएगा, लेकिन स्क्वायर में ऐसा नहीं होता है, चाहे आप माइनस का स्क्वायर करें और चाहे प्लस का स्क्वायर करें, हमेशा प्लस ही आएगा, ये बात आप याद रखना, ठीक है। तो ये तीन फार्मूले हैं जो इसमें यूज होंगे। पहला कौन सा फार्मूला है, A square minus B square, एक बार प्लस और एक बार माइनस। दूसरा कौन सा, A cube plus B cube, एक ब्रैकेट में प्लस बी, अगले में square plus B square minus A B. ऐसे ही A cube minus B cube क्या होता है, एक ब्रैकेट में माइनस बी, अगले में A square plus B square plus A B, ठीक है। ये फार्मूले आप लिख लो, अगर ये फार्मूले नहीं लिखेंगे तब तक आप ये सवाल नहीं लगा पाएंगे, ठीक है। अब इसके बाद आपको क्या याद रखना है, ये तो आपका हो गया, चलो ये फार्मूले देख लो आप, ठीक है। अब इसके बाद आपको क्या याद रखना है, ल०स० और म०स० के लिए आपको क्या याद रखना है कि देखो ल०स० में हमेशा हम लोग छोटी घात कॉमन, सॉरी बड़ी घात कॉमन लेते हैं, ल०स० में हमेशा बड़ी घात कॉमन लेते हैं और म०स० में हमेशा छोटी घात कॉमन लेते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, ठीक है। जब तक आप इनको याद नहीं रखेंगे, नोट नहीं करेंगे, तब तक आप इन सवालों को नहीं लगा सकते। ल०स० का मतलब क्या होता है, हमेशा बड़ी घात कॉमन लेंगे, ठीक है, लिख भी लो, बड़ी घात, ठीक है, कॉमन, ठीक है, कॉमन को हिंदी में कहते हैं उभयनिष्ठ, ठीक है। ऐसे इसमें कौन सी लेंगे, छोटी घात कॉमन लेंगे, छोटी घात कॉमन लेंगे, ठीक है।
समझ में आया? ये बिंदी नहीं होगी। और मैंने आपको बताया, जब जब मैंने शुरुआत की थी लासा मासा से, जो पहला वीडियो बनाया तो उसमें मैंने बताया था लासा का मतलब होता है जितनी भी चीज़ें सब ला, ठीक है। मासा कहता है मुझे सब नहीं चाहिए, जो सब खा रहे वही चाहिए, ठीक है, जो सबके पास है वही मेरे पास होना चाहिए। तो याद रखना लासा में क्या होता है, हमेशा बड़ी घात कॉमन लेते हैं और मासा में हमेशा छोटी घात कॉमन लेते हैं, ठीक है। चलो, चलो सवाल करेंगे तो और अच्छे से समझ आइए, ये नोट जरूर कर लेना। लासा में हमेशा बड़ी घात कॉमन लेते हैं और मासा में हमेशा छोटी घात कॉमन लेते हैं, ठीक है, ये आप नोट जरूर कर लेना। तो चलो आज हम लोग सवाल एक से नहीं लगाएंगे, छः से लगाएंगे, छठे वाले सवाल से। अब आप सोच रहे भैया क्यों ऐसा, क्यों ऐसा? इसलिए क्योंकि ये सवाल सरल है और ऊपर वाला क्या है, कठिन है। तो हमारा क्या मतलब है भाई, तो पहले सबसे पहले सरल लगाओ फिर कठिन लगाओ। अगर कठिन से सरल की ओर जाएंगे तो हमेशा दिक्कत होगी, क्या करो, सरल से कठिन की ओर चलो। तो सबसे पहले हम लोग छठा ही सवाल लगाएंगे। छठा सवाल हमारे क्या है, x minus three, x minus three और एक्स प्लस फोर का होल स्क्वायर, ठीक है, कामा एक्स माइनस तीन का क्यूब और एक्स प्लस फोर, ठीक है, एक्स माइनस तीन और एक्स प्लस टू का whole square comma x minus three का होल क्यूब और एक्स प्लस फोर। तो जो पहला पद होता है वो पी एक्स कहलाता है, जो दूसरा पद होता है वो क्या कहलाता है, क्यू एक्स कहलाता है, ठीक है। पहले पद को हम लोग पी एक्स कहते हैं, दूसरे पद को क्यू एक्स कहते हैं। तो पी एक्स बराबर लिख लो, ठीक है। अगर हम लोग देखो शॉर्ट भी बता देंगे, इसका एकदम आंसर बता देंगे क्या होगा, लेकिन थोड़ा क्या है बेसिक भी क्लियर होना चाहिए आपका, तो उसको लिख लो पहले एक्स माइनस तीन, ठीक है, और एक्स प्लस फोर का होल स्क्वायर कामा एक्स, हाँ अब क्यू एक्स बराबर लेंगे, पहले पद को पी एक्स और दूसरे पद को हम लोग कहते हैं क्यू एक्स। क्यू एक्स बराबर क्या हो जाएगा, एक्स माइनस तीन का होल क्यूब, ठीक है, ये एक्स माइनस वन और एक्स प्लस फोर का होल स्क्वायर, इधर क्या है एक्स माइनस तीन का होल क्यूब और एक्स प्लस चार। अब दोनों ज्ञात करते चलेंगे हम लोग, लासा भी ज्ञात कर लेंगे और मासा भी ज्ञात कर लेंगे एक ही सवाल से। तो चलो सबसे पहले हम लोग मासा ज्ञात किए ले रहे हैं। सबसे पहले हम लोग क्या ज्ञात करेंगे, मासा, और फिर हम लोग क्या ज्ञात करेंगे, लासा, ठीक। अब मासा क्या मैंने आपको बताया, जो सबसे छोटी घात होगी उसको लेंगे। अब देखो इसके ऊपर तीन है, इसके ऊपर कुछ नहीं, तो एक घात होगी, ठीक है। अब हमें मासा ज्ञात करना है, तो देखो सबसे छोटी घात का मतलब इसके पास तीन है, इसके पास कितनी, एक है, तो छोटी का मतलब एक ही होता है, ठीक है, क्योंकि तीन बड़ी है और एक छोटी है, तो तीन और एक में कौन छोटा है, एक छोटा, तो एक ले लेंगे। अब इन दोनों में देखो इसके ऊपर घात दो है, इसके ऊपर कुछ नहीं होगी, तो कितनी घात होगी, एक। लेकिन मासा का मतलब ही है कि हमेशा छोटी घात का मिले, तो छोटी इसमें कौन सी है, एक्स प्लस चार। यही हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया। समझ में आया, यही हमारा क्या हो गया, आंसर। अब लासा में क्या लेते हैं हम लोग, बड़ी घात। अब इसके पास एक है, इसके पास कितनी है, तीन है, तो हम लोग कौन सी लेंगे, तीन वाली लेंगे। समझ में आया। इसके पास देखो एक है, इसके पास कितने हैं, दो है, तो कौन सी घात लेंगे, दो घात लेंगे।
अभी हमने आपको क्या समझाया था, हमेशा लासा में बड़ी घात कॉमन लेते हैं और जो मासा होता है उसमें हमेशा छोटी घात लेते हैं। देखो इसमें एक थी, इसके पास कितनी, तीन, तो हम लोग छोटी घात लेंगे किसमें, मासा में। इसके पास दो थी, इसके पास एक थी, तो छोटी घात लेंगे मासा में। अब मैंने इस पर एक लगाया नहीं है, किसी के ऊपर अगर घात नहीं लगी होती तो उसका मतलब एक ही होता है, ठीक है। किसी के ऊपर घात ना लगी हो तो उसका मतलब क्या होता है, एक ही होता। आपको समझाने के लिए मैंने एक लिख दिया था। अब इधर आओ लासा, ठीक है। लासा में क्या करना, जो बड़ी घात होगी, इसके पास एक घात थी, इसके पास तीन घात थी, तो तीन घात वाली लेंगे। इसके पास दो घात थी, इसके पास एक घात थी, तो दो घात वाला लेंगे। आपको समझ में आ गया होगा, क्लियर है, ठीक है। चलो अब अगला सवाल लगाते हैं। अगला सवाल हमारा क्या है, अब चलो पहला वाला ही लगा दें, ठीक है। अब तो आपको समझ में आ गया होगा। चलो पहले वाले सवाल को ही लगाते हैं। पहला सवाल हमारा क्या है, देखो पहले ऐसे ही लिख लेंगे हम लोग, पी एक्स बराबर टू एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स माइनस दो, ठीक है। और क्यू एक्स को थोड़ा नीचे लिखेंगे क्योंकि उसको हल करना पड़ेगा। ये हमारा क्या है, दो घात समीकरण है, ठीक है। और दो घात समीकरण को शायद आपने हल किया भी हो, ठीक है। ये फैक्टर के रूप में होता है, दो घात समीकरण को फैक्टर के रूप में हल किया जाता है। तो ये हमारा क्या है, x cube minus four x square plus four x, ठीक है। तो ये गैप हमने इसलिए दे दिया, इसको पी एक्स को भी हल करना पड़ेगा और क्यू एक्स को भी हल करना पड़ेगा। तो देखो सबसे पहले जब फैक्टर करते हैं हम लोग, गुणनखंड करते हैं, तो क्या करते हैं, अगर कोई आगे संख्या है तो उसका पीछे वाली संख्या से गुणा कर लेते हैं। तो पीछे वाली संख्या इस, इसका इससे गुणा करोगे हो जाएगा दो दूनी चार। अब हमारे हाथ में चार आ गया, ठीक है। अब चार के हमें ऐसे फैक्टर करने हैं कि हमें तीन मिल जाए, माइनस का तीन मिल जाए। अगर इसको लिखो दो और दो लिख दो तो दो दूनी चार, दो दूनी चार हो गया। अगर इसको प्लस करोगे तो दो दो चार आ जाएंगे, लेकिन क्या हमारे पास चार है, नहीं है। अगर इसको माइनस करोगे तो ये जीरो हो जाएगा, जीरो तो करना ही नहीं है। तो क्या करो कि ऐसे फैक्टर करो जो तीन मिले, तो क्या करो चार एकम चार। अब देखो चार में से एक गया, कितना बचा, तीन बचेगा। चार एकम चार, चार में से एक माइनस कर दो कितना बचेगा, तीन बचेगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स, ठीक है, प्लस का वन एक्स। और वन लिखा नहीं जाता किस, हमेशा याद रखना अगर एक्स लिखा है, अगर कहीं पे एक्स लिखा तो इसका मतलब वन एक्स और घात भी इसके ऊपर कितनी होगी, एक ही होगी। तो ना एक्स और वाई के आगे एक लिखा जाता ना उसकी घात के ऊपर एक लिखा जाता, ठीक है। तो ये हो गया two x square minus four x plus x minus two.
अब सोच रहे हो भैया ये माइनस के चार एक्स रख के प्लस का एक्स क्यों रखा, क्योंकि देखो मैं माइनस के तीन लाने, कितने लाने हैं, माइनस के तीन लाने हैं, ठीक है। जब माइनस के तीन लाने तो हम लोग क्या करेंगे, माइनस के चार में से प्लस का एक घटाएंगे तभी तो हमारे पास तीन बचेगा। जैसे हमें माइनस के तीन लाना है, ठीक है, तो माइनस के तीन लाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, माइनस का चार प्लस का एक। अब माइनस के चार में से प्लस का एक जाएगा, किसका बचेगा, माइनस का तीन। समझ में आया? अगर आप ऐसे ना याद रखें तो एक बात याद रखना कि अगर यहाँ पर माइनस है, ठीक है, अगर यहाँ पे क्या है, माइनस है और घटाने पे कोई आंसर आ रहा है, किस पे आ रहा है, घटाने पे, तो पहले वाला माइनस होगा, दूसरा वाला प्लस होगा, ठीक है। अगर घटाने पे ये ला, बीच वाला ला रहे तो हमेशा याद रखना कि आगे जो भी साइन हो, चाहे माइनस हो चाहे प्लस हो, अगर यहाँ प्लस होगा तो यहाँ प्लस, अगला माइनस, ठीक है, ध्यान रखना। अगर यहाँ माइनस होगा तो अगला प्लस होगा, ठीक है। अब इन दोनों में देखो क्या कॉमन मिल रहा है, इसके ऊपर हम पूरा एक वीडियो बना देंगे, आप बिल्कुल परेशान ना होना, एक वीडियो बना देंगे पूरा गुणनखंड के ऊपर और शॉर्ट Trick बता देंगे, ठीक है। अभी तो हम लोग थोड़ा लॉन्ग कर रहे हैं, ठीक है, इसकी शॉर्ट Trick बता देंगे आपको, ये हल भी नहीं करना पड़ेगा, डायरेक्ट आपका आंसर आ जाएगा। अब इन दोनों में देखो क्या कॉमन मिल रहा है, फिर इन दोनों में देखो क्या कॉमन मिल रहा है। आप कहोगे भैया इन दोनों में देखो दो कॉमन मिल रहा है। कॉमन का मतलब होता है एक ऐसी संख्या जिसका दोनों में भाग चला जाए, ठीक है। कॉमन का मतलब क्या होता है, एक ऐसी संख्या जिसका दोनों में भाग चला जाए। तो देखो दो कॉमन मिल रहा है और x भी कॉमन मिल रहा है, समझ में आया। तो देखो दो का भाग एक में दो, दो का भाग दो में दो, एक आएगा, एक आगे लिखा नहीं जाता है, ठीक है। और घात वाले में क्या होता है, घातें कम करते चलो, इसके ऊपर कितनी घात है, दो, कितनी बचेगी, एक, ठीक है। दो का भाग दो इसमें तो दो दूनी चार, ठीक है। और x तो कॉमन ले लिए तो x हट जाएगा, या ऐसे भी कर सकते हो जैसे टू एक्स का इसमें भाग दोगे तो दो एकम दो और एक घात इसके ऊपर होगी, दो घात, चलो ऐसे बता दीजिए, जैसे two x square upon two x होगा तो टू एक्स से टू एक्स क्या हो जाएगा, घट जाएगा। इसके ऊपर एक घात होगी तो ये प्लस के ऊपर जाती तो माइनस की हो जाती, दो में से एक घट जाएगा, कितना बचेगा, एक बचेगा, ठीक है। तो हम लोग सीधा डायरेक्ट लिख देते हैं। अब इधर आओ, इसके पास कुछ कॉमन है, कुछ नहीं कॉमन है, तो कुछ नहीं कॉमन मिलता तो वहां पे क्या मिलेगा, एक। जिस जगह पे कुछ भी कॉमन ना मिले वहां पर एक कॉमन ले लिया जाता। जब एक कॉमन ले लिया जाता तो अंदर वाली संख्या जैसी हो वैसी लिख दो, समझ में, जैसी भी हो वैसी लिख दो। फिर क्या किया जाता कि बाहर बार वाली संख्या को एक ब्रैकेट में, बाहर बार वाली संख्या को एक ब्रैकेट में और इन दोनों में से एक, समझ में आया? और जब आप कंपटीशन की तैयारी करने जा रहे होंगे तो ये आपको फैक्टर करने आते भी होंगे, ठीक है। और नहीं आते होंगे तो मैं अगला जो वीडियो बनाऊंगा इससे जो अगला, तो शायद इसी का बना दूं, फैक्टर का ही, ठीक है। अब इधर आ जाओ, ये इसके ये हल हो गया, ठीक है, इससे ज़्यादा हल नहीं होगा, इसके फैक्टर हो गए यानी गुणनखंड हो गए। अब नीचे वाले में आ जाओ, देखो एक्स क्यूब है, एक्स स्क्वायर और एक्स है, देखो तीनों के पास एक्स दिख रहा होगा, ठीक है, तीनों के पास क्या दिख रहा है, एक्स। तो सबसे पहले एक्स ही कॉमन ले लो, क्या कॉमन ले लो, एक्स। जब एक्स कॉमन लो तो क्या करो, हमेशा याद रखना कि घातें उसकी कम करते जाओ, घातें कम। इसके ऊपर देखो कितनी घात है, तीन, तो कितनी बचेंगी, दो।
इसके ऊपर कितनी घात है? दो, कितनी बचेगी? एक। अब इसके पास एक तो है ही, तो कुछ नहीं बचेगा, सिर्फ कितना बचेगा? चार बचेगा, समझ में, यानी एक्स हट जाएगा, सिर्फ क्या बचेगा? चार। अब देखो आगे, अब इसके भी गुणनखंड कर लो, तो दो दूनी चार, दो दूनी चार, तो क्या हो जाएगा? Two x minus two x plus चार। अब देखो गुणा करेंगे तो चार हो जाएगा, दो दूनी चार, ठीक है, गुणा करेंगे तो कितना हो गया? चार, और इनको जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा? चार। और माइनस का क्यों रखा दोनों? क्योंकि माइनस के दो एक्स माइनस के दो एक्स माइनस के चार एक्स हो जाएंगे, माइनस माइनस जुड़ जाता है, साइन किसका रहता? माइनस का ही रहता है, ठीक है। तो इसको देखो, अब यहाँ से क्या कॉमन मिल रही है? आप एक्स कॉमन मिल रहा है, अंदर क्या बचेगा? एक्स माइनस टू। अब यहाँ क्या कॉमन मिल रहा? माइनस का टू, अंदर क्या बचेगा? एक्स माइनस टू, ठीक है। अब क्या करना, इसको इसको एक ब्रैकेट में एक्स माइनस टू और एक्स माइनस टू, क्लियर है, ठीक है। बाहर बाहर वाले ब्रैकेट को एक में लिख दिया जाता है और दोनों में से एक लिख दिया जाता है, ठीक है। अंदर वाले में से जो दोनों होते हैं उनमें से सिर्फ एक लिख दिया जाता है। अब देखो, अब इसका हमें क्या ज्ञात करना, अब हमें इसका ज्ञात करना है मासा और लासा, ठीक है। दोनों में देखना क्या कॉमन मिल रहा है, क्या कॉमन नहीं मिल रहा है। तो इसका हमें लासा और मासा ज्ञात करना। अब यहाँ पर जगह बची रही है, ठीक है, तो चलो यहाँ पर लिखे दे रहे हैं। सबसे पहले हम लोग ज्ञात करेंगे इसका मासा, ठीक है, फिर हम लोग ज्ञात करेंगे इसका लासा। अब मासा के लिए देखो इन दोनों के पास क्या कॉमन मिल रहा है, अगर चाहो तो इसको अभी और लिख सकते हो। ये देखो इसके ऊपर एक घात होगी, इसके ऊपर एक घात होगी, तो ये हो जाएगा एक्स माइनस टू का होल स्क्वायर हो जाएगा। देखें ये आ रहा पूरा कि नहीं आ रहा है, ये यहाँ से नहीं आ रहा है, क्या करें। अब देखो अब सही आ रहा है, ठीक है, x माइनस टू का होल स्क्वायर। अब हमें क्या ज्ञात करना, मासा ज्ञात करना और लासा ज्ञात करना। मासा मैंने आपको बताया जो दोनों में छोटी घात हो। अब देखो पी एक्स का मान कितना है, पी एक्स का मान ये निकला हमारा टू एक्स प्लस वन और एक्स माइनस टू, और क्यू एक्स का मान कितना निकला हमारा एक्स माइनस टू का होल स्क्वायर। अब इन दोनों में क्या कॉमन मिल रहा है, दोनों में सिर्फ यही कॉमन है, लेकिन इसके ऊपर एक घात है, इसके ऊपर कितनी घात है, दो घात है, ठीक है। तो हमने क्या आपको बताया था, जो लासा होता है उसमें हमेशा बड़ी घात लेते हैं, जो मासा होता है हमेशा छोटी घात लेते हैं। तो इसके ऊपर एक घात है, इसके ऊपर दो घात है, तो कौन सा ले लेंगे हम लोग, एक घात वाला ले लेंगे। तो यही आपका क्या हो गया, आंसर हो गया, ठीक है। अब लासा में देखो, लासा में हमेशा बड़ी घात वाला लेते हैं, इसके ऊपर देखो दो घात है, इसके ऊपर एक घात है, तो बड़ी घात कौन सी है, दो, ठीक है, ले लिया। अब उसके बाद देखो कि इसके पास बचा हुआ क्या है। जो बचा हुआ होता है उसको भी नहीं छोड़ते हैं, उसको भी लासा के साथ ही ले लेते हैं। तो बचा हुआ क्या है, टू एक्स प्लस वन, तो टू एक्स प्लस वन भी यहाँ पर आ जाएगा। ठीक है, यही आपका क्या हो गया, लासा हो गया। लासा का भी आंसर आ गया और मासा का भी आंसर आ गया। अब हम लोग अगला सवाल लगाएंगे। ठीक है, अगला सवाल हमारा कौन सा है, अगला सवाल जो हमारा है A cube plus B cube. अभी मैंने आपको जो फार्मूला लिखाया था वही फार्मूला इसमें लग जाएगा। ठीक है, जो अभी अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको लिखाया था, जब वीडियो स्टार्ट किया था उस समय लिखाया था। बोर्ड थोड़ा छोटा है इसलिए थोड़ी दिक्कत हो जाती है। ठीक है, तो उसमें कोई समस्या भी नहीं, आपको समझ में तो सही आ ही रहा होगा। ठीक है, अगला सवाल देखो, दूसरा सवाल। तो वैसे ही हम लोग लिख लेंगे पी एक्स बराबर A cube plus B cube. ठीक है, और क्यू एक्स को थोड़ा नीचे लिख लेंगे, क्या है, ए पर घात चार माइनस बी पर घात चार। ठीक है, अब इसका फार्मूला अभी लिखाया तो हमने क्या कहा था, सबसे पहले इन दोनों को एक ब्रैकेट में लिख लो, तो ए प्लस बी, अगले ब्रैकेट में क्या करना, ए का स्क्वायर यानी पहली संख्या ए का स्क्वायर, दूसरी संख्या क्या बी का स्क्वायर, फिर प्लस ए बी यानी ए का गुणा बी से, यानी पहली संख्या गुणा दूसरी संख्या, तो ए गुणा बी, ए गुणा बी को क्या लिखते हैं, ए बी। क्या आप बता सकते हैं ये फार्मूला सही है कि गलत है? ठीक है, कमेंट बॉक्स में बताना सही है कि गलत। चलो हम बता दे रहे हैं सही है कि गलत। अब जब यहाँ पर क्या होता प्लस होता तो यहाँ पर क्या लगाते हैं हम लोग, माइनस लगाते हैं। ठीक है, अगर यहाँ पर क्या होगा प्लस तो यहाँ पर हम लोग लगाएंगे माइनस, अगर यहाँ पर होगा माइनस तो यहाँ पर लगाएंगे प्लस, बाकी सेम फार्मूला रहता है। ठीक है, समझ में आया? ठीक है, अब इसको देखो, अभी तक हम, हम लोगों ने जो अभी फार्मूला पढ़ा था, हम लोगों ने पढ़ा था A square minus B square, लेकिन इस पे तो ए पे घात चार है माइनस बी पर घात चार है, तो क्या करो कि हमें जो चाहिए पहले वो लिख लो। हमने लिख लिया A square minus B square. ठीक है, लेकिन घातें कितनी है, चार, तो इनको चार बनाना है। चार बनाने के लिए घातों के ऊपर घात लिखी जाती है, तो क्या हो गया देखो दो दूनी चार। ठीक है, ऐसे ही इसके ऊपर लिख दो, दो दूनी चार। क्लियर है, समझ में आया कि जब भी तुम्हारे पास चार घातें हैं तो हमेशा याद रखो कि हमेशा एक चीज़ आपको याद रखनी है कि चार घात हैं तो दो अंदर और दो बाहर। ठीक है, दो अंदर घातें हैं दो बाहर, तो देखो दो दूनी चार। अगर तुम्हारे पास छह घातें हैं, कितनी घातें हैं, छह घातें हैं। अब अगर ये वाला फार्मूला बनाना है तो क्या करेंगे, अगर ये फार्मूला बनाना है तो इसका मतलब हो गया दो पर घात तीन। ठीक है, ए स्क्वायर, एक स्क्वायर पे घात तीन, ए स्क्वायर पे घात तीन, ये हो जाएगा बी स्क्वायर पे घात तीन। घात जब घात के ऊपर घात होती है तो उनका आपस में गुणा होता है, ठीक है। तो देखो तीन दूनी छः हो गया, तीन दूनी छः हो गया। अगर इसको स्क्वायर के रूप में बनाना है तो तीन नीचे लिख दो और दो ऊपर लिख दो, बात वही होगा, तीन दूनी छः, तीन दूनी छः, यानी तीन अंदर और तीन सॉरी दो ऊपर, तीन दूनी छः और तीन दूनी छः। समझ में आ गया? ऐसे ही लिख सकते हो। लेकिन जब चार होगी तो हमेशा याद रखना कि दो अंदर घात और दो ऊपर घात, दो अंदर घात और दो ऊपर घात। तो अब क्या करना, इन्हीं संख्याओं को एक बार प्लस और एक बार माइनस, हमेशा याद रखना अंदर वाली संख्याओं को ही प्लस करना है, अंदर वाली संख्याओं को ही माइनस करना। तो ये हो जाएगा A square minus B square, ठीक है। अगला हो जाएगा A square plus B square, समझ में आया? A square minus B square और A square plus B square. अंदर वाली संख्याओं को ही माइनस किया जाता है, यानी पहली संख्या में से दूसरी वाली को ही माइनस किया जाता है और पहली वाली में से दूसरी वाली को ही प्लस किया जाता है, ये याद रखना, ठीक है। अब फिर देखो फार्मूला बन गया A square minus B square, सीधा ही सीधा दिख रहा है A square minus B square. अभी मैंने आपको बताया था एक बार प्लस और एक बार माइनस, तो ये क्या बन गया ए प्लस बी और ए माइनस बी। इसका कोई फार्मूला नहीं बनता तो इसको ऐसे लिख लो जैसा लिखा हुआ है। इतना समझ में आया? अब हमें क्या ज्ञात करना, हमें मासा ज्ञात करना और लासा ज्ञात करना है, ठीक है। मासा ज्ञात करना और लासा, तो पहले लिख लो मासा बराबर, फिर लिख लो लासा बराबर। तो मासा क्या हो जाएगा, अब देखो दोनों के पास क्या कॉमन मिल रहा है, तो दोनों के पास कॉमन मिल रहा है ए प्लस बी, दोनों के पास क्या कॉमन मिल रहा है ए प्लस बी, तो यहाँ पर लिख दो ए प्लस बी, यही आपका क्या हो गया मासा हो गया, ठीक है। अब लासा क्या होता है, लासा मैंने आपको बताया सबसे पहले वो घात लेते हैं जो <clears throat> दोनों के पास, देखो ए प्लस बी इसके पास भी, ए प्लस बी इसके पास भी है, ए प्लस बी और ए प्लस बी, यानी इसके ऊपर भी एक घात वाला, इसके ऊपर भी एक घात वाला है, तो जब दोनों की घातें बराबर है तो एक बार ही लिख लो, तो ये हो गया ए प्लस बी लिख लिया, ठीक है। ए प्लस बी पर घात एक इसके ऊपर भी है, ए प्लस बी पर घात इसके ऊपर भी, अब इसमें कोई बड़ी तो है नहीं तो वही लिख लो ए प्लस बी। अब देखो इसके पास क्या बचा और इसके पास क्या बचा, जो भी बचा वो सारा लिख दो, जो जो बचा है। तो इसके पास क्या बचा देखो A square plus B square minus A B, ठीक है। अब इसके पास क्या बचा देखो ए माइनस बी और A square plus B square, clear है, समझ में आया। और चाहो तो और इसको आगे हल कर सकते हो, चाहे इतना छोड़ना चाहो तो इतना भी छोड़ सकते हो, समझ में आया, क्लियर है एकदम। बस मासा में क्या होता है, जो दोनों के पास कॉमन होता है वो ले लो, और लासा में क्या होता है, जो दोनों के पास कॉमन है उसको तो पहले लिख ही दो, फिर जो भी बचा हुआ है सारी संख्या लिख दो। ये बचा तो देखो इसको लिख लिया, ये बचा देखो इसको लिख दिया, ये बचा इसको भी लिख दिया, यही आपका लासा होता है, समझ में आया। दोनों चीज़ें क्लियर होगी, मासा और लासा। अब हम लोग लगाएंगे अगला सवाल।
आपको बिल्कुल एकदम सही से समझ में आ रहा होगा, पूरा डिटेल में समझा रहे हैं, ठीक है, बिल्कुल डिटेल में। अब अगला जो सवाल है वो क्या है, सवाल नंबर तीन, कह रहा है कि x प्लस टू, सबसे पहले लिख लो पी एक्स बराबर, ठीक है, पी एक्स बराबर x प्लस टू का होल स्क्वायर और x माइनस टू, सही। अब इसको हल नहीं करना क्योंकि वो उसके पहले से ही गुणनखंड है, जिसके पहले से ही गुणनखंड होते हैं उसको हल नहीं किया जाता है। तो अब क्यू एक्स बराबर लिख लो, क्यू एक्स बराबर हमारा क्या है, एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स और माइनस बारह, ठीक है, एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स माइनस बारह। अब बारह के ऐसे फैक्टर करने जो चार आए, अब बारह के दो ऐसे फैक्टर करने जो कितना आए, चार आए। तो आपने देखा हो छः दूनी बारह होता है, छः दूनी बारह, और छः में से दो घटा दो कितना बचा, चार, ठीक है, छः दूनी बारह होता है, छः में से दो घटाओ कितना बचा, चार बचा। तो ये क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर माइनस छः x plus two x minus बारह। मैंने आपको क्या बताया, जब भी घटाने वाली कंडीशन होती तो इस ये अगर माइनस का तो यहाँ पर माइनस का होगा, अगला वाला प्लस का होगा, ठीक है। तो देखो माइनस के छः एक्स में प्लस के टू एक्स घटाओ, माइनस का चार एक्स बचेगा, माइनस के छः एक्स में से प्लस के दो एक्स घटाओगे कितना बचेगा, माइनस का चार। अब इन दोनों में देखो क्या कॉमन मिल रहा है, अब इन दोनों में देखो एक्स दिख रहा है तो एक्स कॉमन ले लो, अंदर क्या बचा, एक्स माइनस छः, ठीक है। अब इन दोनों में देखो क्या कॉमन मिल रहा है, इसमें क्या कॉमन मिल रहा है, दो, तो एक्स माइनस छः, ठीक है। हमने मैंने आपको बताया जो चीज़ कॉमन लेते हैं उसका क्या दिया जाता है, भाग दिया जाता है। जैसे दो कॉमन लिया तो दो एक कम दो, एक आगे लिखा नहीं जाता, और दो तीन छः। अब क्या किया जाता है, बाहर बाहर वाले को एक ब्रैकेट में, बाहर बाहर वाला कौन सा, एक्स प्लस टू, और अंदर वाले में से सिर्फ एक बार लिख दो, ठीक है, अंदर वाले में से सिर्फ एक बार लिख दो, एक्स माइनस छः यहाँ पर भी, एक्स माइनस छः यहाँ पर भी, ऐसे लिख दिया। हम आपको ये भी बताएंगे कि एक्स माइनस छः को एक ही बार क्यों लिखा गया, ठीक है। तो लेकिन जब इसका गुणनखंड वाला चैप्टर होगा तभी बताएंगे, ठीक है। अभी तो ये लासा मासा वाला चल रहा है तो इसलिए थोड़ा जल्दी जल्दी भी करवा रहे हैं। तो हमें ज्ञात करना है मासा और लासा, ठीक है, मासा ज्ञात करना और लासा। अब मासा में देखो कि इसके पास देखो दो घात है, इसके पास एक घात है। मासा में हमेशा छोटी घात कॉमन लेते हैं, इसके पास कितनी घात है, एक, उसके पास कितनी है, दो, तो हमेशा छोटी घात, छोटी घात का मतलब एक्स प्लस टू, वन तो लिखा नहीं जाता, किसी के ऊपर भी घात वन नहीं लिखी जाती है। अब आगे देखो इसके पास x माइनस दो है, x माइनस छः, अब क्या कोई दूसरी संख्या कॉमन है, नहीं है, छोड़ दो ऐसा ही। अब इधर आ जाओ लासा में, लासा में देखो x प्लस टू का होल स्क्वायर इधर है, x plus x plus two है, इसके ऊपर एक घात है, इसके ऊपर दो घात है। हमेशा लासा में बड़ी घात कॉमन लेंगे, तो बड़ी घात कितनी है, दो, हमेशा बड़ी घात लेंगे, तो ये हो जाएगा x प्लस टू का होल स्क्वायर। अब जो भी बचा हुआ है सारा लिख दो, क्या बचा हुआ है, एक्स माइनस टू लिख दो, और क्या बचा एक्स माइनस छः, इसको भी लिख दो। बस यही आपका क्या हो गया, लासा हो गया। समझ में आया? ठीक है, मासा सिर्फ, मासा कितना हो गया एक्स प्लस टू और लासा कितना हो गया एक्स प्लस टू का whole square, x minus two और एक्स माइनस सिक्स। ठीक है, अब अगला सवाल देखो। ये सारे सवाल इसलिए करवा रही है, ये पेपरों में बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, और अगर आप चाहें तो देखो <clears throat> अगर आप फैक्टर कर लें उसके बाद आराम से चाहे लासा निकालें चाहे मासा निकालें। ठीक है, और फैक्टर करना हम आपको अगले वीडियो में बता देंगे शॉर्टकट में कैसे किए जाते हैं। ठीक है, तो इसको हम हटाए दे रहे हैं। अब अगला सवाल लगाएंगे। अगला सवाल हमारा क्या है, अगले सवाल में हमें तीन पद दिए हैं। पहले x माइनस फोर है, फिर एक्स स्क्वायर माइनस पाँच एक्स माइनस छः है, फिर अगला है x square plus x minus छः। यानी पहले वाले को हम लोग पी एक्स मानेंगे, दूसरे वाले को क्यू एक्स मानेंगे और तीसरे वाले को हम लोग आर एक्स मानेंगे। तो सबसे पहले हम लोग लिखेंगे पी एक्स। ठीक है, सबसे पहले पी एक्स, पी एक्स बराबर हमें दिया है एक्स स्क्वायर माइनस चार। ठीक है, एक्स स्क्वायर माइनस चार। अब जो चार है वो किसी न किसी का वर्ग होता है, तो किसका वर्ग होता है? आप कहेंगे भैया दो का वर्ग होता है, तो ये दो का वर्ग लिख लो, तो एक्स स्क्वायर माइनस दो का वर्ग। ठीक है, अब देखो एक्स स्क्वायर और दो का वर्ग, एक्स स्क्वायर माइनस दो का वर्ग, अगर इसको देखो तो कौन सा फार्मूला बना, A square minus B square. ए की जगह पे इसमें एक्स है और बी की जगह पे कितना है दो, तो एक बार क्या करो इनको प्लस कर दो, एक बार माइनस, तो ये हो जाएगा एक्स प्लस टू और एक्स माइनस टू। समझ में आया? एक बार हमने क्या किया प्लस और एक बार क्या कर दिया माइनस। क्यों? क्योंकि ये फार्मूला कौन सा बन रहा था, A square minus B square का बन रहा था। ठीक है, अब क्यू एक्स ले लो, क्यू एक्स बराबर क्या है, क्यू एक्स बराबर है एक्स स्क्वायर माइनस पाँच एक्स माइनस छः। क्यू एक्स बराबर है एक्स स्क्वायर माइनस पाँच एक्स और माइनस छः। ठीक है, एक्स स्क्वायर माइनस पाँच एक्स माइनस छः। अब फिर भाई इसमें भी फैक्टर करना है, इसमें भी क्या करना है फैक्टर, तो छः के ऐसे गुणनखंड करो जो पाँच आए, यानी गुणा करने पे छः आए, जोड़ने पे कितना आए पाँच। ठीक है, घटाने पे आएगा नहीं तो करके देखो तीन दूनी छः, तीन दो कितना होता है पाँच। ठीक है, तीन दूनी छः, तीन दूनी छः, तीन दो पाँच। चलो करके देखो तो तीन एक्स माइनस टू एक्स और माइनस छः, क्लियर है, एक्स स्क्वायर माइनस तीन x minus two x minus छः। अब एक चीज़ देखो यहाँ पर क्या गलत हो जाएगा, देखो समझो कि यहाँ पर तो एक्स कॉमन मिल जाएगा, एक्स जब कॉमन लेंगे तो यहाँ आएगा एक्स माइनस तीन, और जब इस जगह पर तुम माइनस दो कॉमन लोगे तो एक बात याद रखना, जब माइनस कॉमन लिया जाता है तो जितनी जगह होगा माइनस वहां पर क्या हो जाएगा प्लस, तो ये हो जाएगा एक्स प्लस तीन। ठीक है, एक्स प्लस तीन। अब देखो यहाँ इस जगह पे क्या आ रहा है एक्स माइनस तीन और इस जगह पे क्या आ रहा है एक्स प्लस तीन, ये नहीं हो सकता, ये याद रखना। अगर है इस जगह पे एक्स माइनस तीन आ रहा है तो इधर भी एक्स माइनस तीन आना चाहिए। अगर नहीं आ रहा तो इसका मतलब ये क्या है, गलत है आपका सवाल। क्या है, गलत। तो इसके मतलब ये जो फैक्टर किए ये गलत है, तो क्या होंगे, तो समझो फिर। ये हम आपको इसलिए बताते हैं जिससे आपका दिमाग थोड़ा बढ़े, सोचने के लिए आपका दिमाग कुछ ना कुछ तो सोचे कि जिससे मैथ आपकी क्या हो जाए, सही हो जाए। तो क्या करना, छः का गुणा छः एक से कर दो, छः कम छः होता है कि नहीं होता, छः कम छः, और छः में से एक घटाओगे तो कितना बचेगा, पाँच, तो पाँच ही तो लाना हमें, छः में से एक घटाओगे कितना बचेगा, पाँच। तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस छः एक्स। अब यहाँ पर माइनस है तो जब घटाना तो अगला वाला किसका होगा, प्लस का। अब एक लिखा नहीं जाता, सिर्फ क्या लिख देंगे, एक्स और माइनस छः। अब बिल्कुल सही है ये, अब बिल्कुल सही है। देखो बताना हमारा क्या काम है, गलत कराना भी हमारा एक काम है। अगर हम गलत नहीं कराएंगे तो आपको समझ में भी नहीं आएगा। अब आप एकदम समझ जाओ, अरे भैया ने देखो वहाँ पे एकदम गलत हो गया था, इसका मतलब ये ऐसे नहीं और ऐसे होगा, समझ में आया। तो अब क्या करना, अब कॉमन ले लोगे। अब क्या कॉमन मिल रहा है, एक्स कॉमन मिल रहा है, अंदर क्या बचा, एक्स माइनस छः। अब इस इधर कुछ कॉमन नहीं मिल रहा तो क्या मिलेगा, वन कॉमन मिलेगा, ठीक है। जब इधर कोई कुछ भी कॉमन नहीं मिलता, किसी भी संख्या में अगर कुछ भी ना कॉमन मिले तो एक कॉमन मिल जाएगा, क्योंकि एक का भाग हर संख्या में चला जाता है। तो ये क्या हो जाएगा, एक्स माइनस छः, ठीक है। अब क्या करना है, इसको इसको एक ब्रैकेट में, यानी बाहर बाहर वाले को एक ब्रैकेट में लिखना है, तो एक्स प्लस वन और इन दोनों में से सिर्फ एक लिखना, एक्स माइनस छः। इसके भी फैक्टर हो गए, इसके भी फैक्टर हो गए। अब किसके फैक्टर करना है, अब अगले वाले के फैक्टर करना है। अगला वाला हमारा क्या है, x square plus x minus छः, ठीक है, एक्स स्क्वायर माइनस ये था। अब अगला क्या है, एक्स स्क्वायर, इसको लिख लो आर एक्स, क्या लिख लो, आर एक्स. ये है एक्स स्क्वायर प्लस एक्स और माइनस छः, ठीक है। अब तीन दूनी छः इसका हो जाएगा, तीन दूनी छः, तो एक्स स्क्वायर प्लस तीन एक्स प्लस टू एक्स, सही है इसके फैक्टर, ठीक है। अगर देखो, अगर यहाँ पर क्या लगा दोगे, प्लस लगा दो, तो तीनों दो कितने हो जाएंगे, पाँच। क्या हमारे पास पाँच है, नहीं है, तो क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर माइनस करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा, माइनस। जब प्लस के तीन एक्स में से माइनस के टू एक्स जाएंगे तभी प्लस का एक्स बचेगा, समझ में आया। तीन में से दो जाएंगे तभी तो एक बचेगा, ठीक है। तो याद रखना मेरे भाई, जब भी तुम्हें एक लाना हो तो हम कभी भी जोड़ के नहीं आएगा, हमेशा माइनस करके आएगा, ठीक है। कभी भी एक लाना हो तो कभी भी प्लस करके नहीं आएगा, किस क्या करके आएगा, माइनस का। तो तीन एक्स में से माइनस के दो एक्स घट जाएंगे। अब सही है। अब इसको कॉमन ले लो, इन दोनों में क्या कॉमन मिल रहा, एक्स कॉमन मिल रहा, अंदर क्या बचेगा, एक्स प्लस तीन। अब इन दोनों में क्या कॉमन मिलेगा, दो, अंदर क्या बचेगा, एक्स प्लस तीन, ठीक है। बाहर बाहर वाले को एक ब्रैकेट में लिख दो, ये हो जाएगा एक्स माइनस टू और ये हो जाएगा एक्स प्लस तीन। क्लियर है। अब हमें क्या ज्ञात करना, मासा और लासा, ठीक है। क्या ज्ञात करना, मासा और लासा। चलो यहाँ पर लिखे दे रहे हैं, ठीक है। बोर्ड थोड़ा छोटा है, दिक्कत हो जाती है। मासा और लासा, ठीक है, मासा और लासा। मासा क्या होता है? जो सब में कॉमन हो। देखो सबके पास कुछ ऐसी संख्या है जो सबके पास हो। देखो इसके पास x प्लस टू है, इसके पास x प्लस टू नहीं है, इसके पास भी नहीं है, ओके। अब इसमें देखो x माइनस टू है, क्या है? X माइनस टू, इसके पास x माइनस टू है, नहीं है, इसके पास नहीं है, मतलब तीनों के पास नहीं है। तो इसका मतलब कोई भी तीनों में कोई भी संख्या कॉमन नहीं मिल रही है, तीनों संख्याओं में कोई भी संख्या कॉमन नहीं मिल रही। ये x plus two, x minus two, इसके फैक्टर किए तो x प्लस वन और x माइनस सिक्स आया, ठीक है, और इसके फैक्टर किए तो x minus two, x plus three आए। तो ऐसी कोई संख्या है नहीं जो तीनों के पास हो। इसके पास x plus two, x minus two, x plus one, x minus छः, x minus two, x plus three, कहीं आ रहा है? नहीं आ रहा है। तो जब कोई भी कॉमन ना मिले, याद रखना तीनों पदों में या दोनों पदों में कोई भी संख्या कॉमन ना मिले तो हमेशा उसका मासा एक होगा, ठीक है। क्यों एक होगा? उसका भी कारण है, अगर इसमें एक का गुणा कर दिया जाए कोई फर्क पड़ेगा, इसमें एक का गुणा कर दिया जाए कोई फर्क पड़ेगा, इसमें एक का गुणा कर दिया कोई फर्क पड़ेगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो इसलिए आंसर इसका क्या होगा? एक हो जाएगा। समझ में आया? क्या हो जाएगा? एक, ठीक है, आप समझ गए होंगे। हम लोग करेंगे लासा। अब अच्छा लासा में देखो, इसके पास x प्लस टू है, इसके पास है, इसके पास भी नहीं है, ठीक है, नहीं है तो हमें कोई मतलब नहीं, पता है कि भैया लासा तो जो भी हो सब उसका है, तो x प्लस टू भी उसका हो गया, हो गया, ठीक है। चलो अब x माइनस टू देखते हैं, इसके पास है, इसके पास भी नहीं, इसके पास भी नहीं, इसके पास है, कोई दिक्कत नहीं है, लिख लो x माइनस टू, लिख लिया x माइनस टू, ठीक है, इसका काम खत्म हो गया, ठीक है, इसका काम खत्म, इसका भी काम खत्म। अब इस इधर देखो, इधर x प्लस वन है, इधर क्या x प्लस वन है? नहीं है, इसको भी लिख दो, x प्लस वन को भी लिख दो, ठीक है। देखो x माइनस छः इधर है, इधर कहीं है, कहीं नहीं है, इसको भी लिख दो। जो भी बचाओ, जो भी बचाओ सबको लिख दो। x प्लस थ्री इसके पास है और किसी के पास है ही नहीं, तो x प्लस थ्री भी लिख दो। ये सारे क्या हो गए, ये सारे क्या हो गया, लासा हो गया। अब लासा देखो, मासा सिर्फ एक आया, लासा का आंसर क्या था? X plus two, x minus two, x plus one, x minus छः, एक्स प्लस थ्री, जितना भी था सारा आ गया। समझ में आया? क्लियर है। अब एक सवाल जो बचा हुआ है, कौन सा बचा हुआ? पांचवा सवाल, इसको आपको हल करके कमेंट, कमेंट बॉक्स में आंसर देना। अगर आपसे ना लगे तो भी आप कमेंट बॉक्स में आंसर देना, कहना कि भैया ये मुझ पे नहीं लग रहा है। अगर नहीं लग रहा होगा तो मैं आपको ज़रूर लगवाऊंगा ये सवाल, ठीक है। अगर आपको मेरे वीडियो समझ में आ रहे हैं, अच्छे लग रहे हैं, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। राम राम बच्चों।